A very good afternoon to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education key86 में। दोस्तों एक अपडेट आ रही है बिहार में स्वास्थ्य विभाग को लेकर, करीब आठ सौ छियानवे पदों की काउंसलिंग होने जा रही है। जी हाँ, यहाँ पे ट्यूटर के पदों के लिए। तो क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है ये मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा अपडेट ये भी है कि बिहार में एक बार फिर lockdown बढ़ा दिया गया है और ये lockdown बढ़ाकर 16 अगस्त कर दिया गया है। 16 अगस्त तक फिर से आप अपने घरों में रहें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। क्योंकि देखिए बिहार में जितने भी परीक्षाएं होने वाली है उन सबको अब डेट को एक्सटेंड किया जाएगा और धीरे-धीरे जो भी अपडेट आएगा मैं आप तक पहुंचाता रहूंगा अपने चैनल के माध्यम से। दोस्तों आपको सभी को बताना चाहूंगा कि स्वास्थ्य विभाग ने यहाँ पे एक Urgent Vacancy निकाली है इस lockdown में। जी हाँ, ये Urgent Vacancy के लिए जो एडवर्टाइजमेंट संख्या है दोस्तों ये देखिएगा, मैं आपको दिखलाना चाहूंगा इस नोटिफिकेशन के जरिए। नोटिफिकेशन नंबर है एट ट्वेंटी ट्वेंटी यानी कि आठ दो हज़ार बीस का। जी हाँ, राज्य के चिकित्सा महाविद्यालयों और अस्पतालों के सीनियर रेजिडेंट या ट्यूटर के ट्यून्योर पद पर, जी हाँ, टेन्योर पदों पर ये नियुक्ति के लिए काउंसलिंग की जाएगी और सीधी भर्ती है, कोई यहाँ एग्जाम नहीं है, आपका सीधे काउंसलिंग किया जाएगा। तो अब कौन-कौन से छात्र यहाँ पे आवेदन करेंगे इसके बारे में एक छोटा सा डिटेल मैं दूंगा आपको। जिन छात्रों ने किसी भी राज्य से तो देखिए कर ही सकते हैं यहाँ पर, लेकिन जो बिहार के छात्र हैं उनको थोड़ा सा प्रेफरेंस पहले मिल जाएगा क्योंकि ये बिहार की वैकेंसी है। राज्य के चिकित्सा महाविद्यालय एवं अस्पतालों में सीनियर रेजिडेंट या ट्यूटर के ट्यूनोर पदों के लिए 3 वर्षीय ये पद के लिए वैकेंसी निकाली गई है। पदों पर नियमित एवं सीनियर रेजिडेंट ट्यूटर का तथा बिहार चिकित्सा तथा शिक्षा सेवा भर्ती, जी हाँ ये ध्यान रखिएगा, बिहार चिकित्सा शिक्षा सेवा भर्ती के तहत इनकी नियुक्ति और उनकी प्रोन्नति के नियमावली 2008 के तहत यहाँ पे इनकी जो वैकेंसी है ये संशोधित करके 2013 के अधीन में निकाली गई है। अंतर्गत यहाँ पे काउंसलिंग का आयोजन किया जा रहा है और ये काउंसलिंग का डेट जो है दोस्तों मैं आपको बताऊंगा अभी थोड़ी देर बाद, लेकिन ध्यान रखिएगा यहाँ पे सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर लेते हैं। जिन छात्रों ने सीनियर रेजिडेंट या ट्यूटर के करीब पोस्ट किए हुए हैं, मतलब अपना करियर बनाया हुआ है उन्होंने, तो 40% ऐसे पद उनको दिए जाएंगे जो कि बिहार राज्य स्वास्थ्य सेवा संवर्ग के तहत आते हैं और उसके सदस्य हैं वो होने चाहिए, तो वहां पे भरे जाएंगे सीट उनके। फिर 40% जो सीट है दोस्तों यहाँ पे वो राज्य के चिकित्सा महाविद्यालयों से स्नातकोत्तर की डिग्री प्राप्त पाठ्यक्रम कर चुके हैं जो छात्र रेजिडेंसी स्कीम के अंतर्गत आते हैं उनको 40% का सीट दिया जाएगा। बाकी 20% का सीट वैसे चिकित्सकों को दिया जाएगा जिन्होंने राज्य के बाहर से मान्यता प्राप्त कर रही है इन सीनियर रेजिडेंट या ट्यूटर के पदों की। तो ये दोस्तों अपडेट था यहाँ से सेक्शन यहाँ पे अर्हता को लेकर मैंने अपडेट आपको कर दिया है। अब जो भी छात्र यहाँ पे सुयोग्य अभ्यर्थी हैं उनकी कमी होने की स्थिति में सीनियर रेजिडेंट के पद के लिए विषय विशेष में अगर डिप्लोमाधारी और ट्यूटर के पद पर के लिए एमबीबीएस डिग्रीधारी जो होंगे अभ्यर्थी उनको भी चयन करने का यहाँ पे लिया जाएगा। तो आपको भी आवेदन करना है, मतलब आपको भी काउंसलिंग में जाना है। जो लोग यहाँ पे डिप्लोमा किए हुए हैं या फिर जो लोग यहाँ पे एमबीबीएस किए हुए हैं, वो भी जाके यहाँ पे काउंसलिंग कर सकते हैं, ठीक है। अगर इन लोगों से अपना सीट नहीं भरता है तो यहाँ पे इनकी रिक्रूटमेंट ली जाएगी। दोस्तों एज क्राइटेरिया की यहाँ बात करें तो सैंतीस साल यहाँ पे रखा गया है जनरल कैटेगरी के लिए, चालीस साल यहाँ पे ओबीसी का महिला के लिए रखा गया है और पुरुषों के लिए भी, और बयालीस साल एससी एसटी कैटेगरी के छात्रों के लिए रखा गया है, जो कि आरक्षण वाइज यहाँ पे आपको सीट जो है एज क्राइटेरिया बताया गया है। दोस्तों आरक्षण जो है दोस्तों आपको बता देना चाहते हैं कि टेन्योर के पद पर निकाली गई है, जिसके लिए जो आरक्षण कोटि है आपका क्रीमी लेयर हो गया, एस सी कैटेगरी हो गया, इन सभी छात्रों को यहाँ पे दिया जाएगा, लेकिन वो बिहार के होने चाहिए, उन्हीं को ये कैटेगरी में यहाँ पे आरक्षण मिल सकता है। काउंसलिंग का जो कार्यक्रम है कुछ इस तरह से होगा दोस्तों, देख सकते हैं। जी हाँ, तीन अगस्त से लेकर तेरह अगस्त तक ये काउंसलिंग चलेगी पूरा कंप्लीट ये। और जो जो आप स्पेशलाइजेशन में हैं उन सभी स्पेशलाइजेशन के छात्र यहाँ पे जा सकते हैं। ये डेट आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको मेंशन कर दिया गया है। टेन्योर पदों पर हेतु यहाँ पे कुछ अर्हताएं हैं, जैसे कि आपका ये जो वैकेंसी का पैनल तैयार किया गया है 2018 के अधीन तैयार किया गया है। जो भी पद यहाँ पे रिक्तियाँ पड़ी हुई थी उनको लेकर यहाँ पे बनाया गया है, इस पैनल की तैयारी की गई है और इनके लिए आपको आवेदन करना है। आवेदन करने के लिए आप ऑनलाइन भी आवेदन कर सकते हैं, इसके Official website पे जाएंगे और रिक्रूटमेंट वाले सेक्शन पे जाके आप आवेदन कर सकते हैं इकतीस जुलाई तक। जी हाँ, इकतीस जुलाई तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, रात के बारह बजे तक ये यहाँ पे निर्देश दिए गए हैं। और आवेदक जो होंगे वेबसाइट पर दिए गए सारे आईडी जनरेशन जो होंगे, फॉर्म कैसे क्रिएट करना है उसको भी ध्यान में रखना है। और जो कंडिका नंबर सिक्स है उसको ज़रूर पढ़ लीजिएगा यहाँ पे, क्योंकि सारे डॉक्यूमेंट्स आपको अपना सेल्फ अटेस्ट करके यहाँ पे भेजना भी है। तो इन सब का अपडेट आपको जाके कंडिका सिक्स पे मिलेगी, जो कि इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिया गया है। दोस्तों इन सब के बारे में छोटा सा अपडेट था जो कि मैंने आपको यहाँ पे दिए हैं। और ये सिलेक्शन प्रोसेस में आपका ये जो आ, कह सकते हैं यहाँ पे दोस्तों की काउंसलिंग करते समय ये आपको नंबर्स मिलेंगे, जैसे कि स्पेशलिस्ट अगर आपने एमडी या एमएस कर रखा है तो दस अंक वहाँ पे आपको मिल सकते हैं एक्स्ट्रा। उसी में स्पेशलिस्ट अगर पीएचडी कर रखा है तो आपको दस अंक मिल सकते हैं। और बिहार राज्य के अंतर्गत सरकारी या फिर अर्ध सरकारी क्षेत्र में आप चिकित्सा के क्षेत्र में हैं तो दस अंक आपको भी मिल सकते हैं। तो यहाँ से थोड़ा सा ये पॉइंट आपको एक्स्ट्रा मिल सकता है अगर आपने डिग्रीज कर रखी हैं तो। उसके अलावा दोस्तों ये सारा अपडेट है जो कि आपको पढ़ना पड़ेगा, पूरा नोटिफिकेशन यहाँ पे, ठीक है। और जो भी इंपॉर्टेंट तथ्य थे वो मैंने आपको शेयर कर दिए हैं। अब जो भी छात्र यहाँ पे देखना चाहते हैं कि कहाँ कहाँ रिक्तियाँ पड़ी हुई हैं और वो जॉब कर सकते हैं कि नहीं जाकर वहाँ पे, तो यहाँ कैटेगरी वाइज सारे अपडेट दिए गए हैं दोस्तों। ये कैटेगरी वाइज सारे अपडेट दिए गए हैं इस ज़िले वाइज, ठीक है। और ज़िला में कौन कौन से पोस्ट, मतलब कौन कौन से यहाँ पे खाली हैं, मतलब इस क्षेत्र में जो उनका डिसिप्लिन है उन सभी के लिए। तो टोटल वैकेंसी की अगर बात करें यहाँ पे तो देखिएगा आठ पदों की ये टोटल वैकेंसी है दोस्तों, जो कि कैटेगरी वाइज यहाँ पे बताई गई है इन सभी चीज़ों में, ठीक है। आप यहाँ पे चेक भी कर सकते हैं। तो ये नोटिफिकेशन जो है मैंने अभी अपलोड कर दिया है अपने टेलीग्राम पे, तो आप हमारे चैनल के टेलीग्राम पे जाके हमें ज्वाइन भी कर सकते हैं। दोस्तों ऐसे ही पल पल की अपडेट के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। टेलीग्राम का लिंक जो है दोस्तों चैनल के अबाउट वाले सेक्शन पे आएंगे, जैसे ही आप नीचे यहाँ पे सारे वो लिंक शेयर किए गए हैं आपको, जहाँ से आप हमें कनेक्ट कर सकते हैं, इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। इसका पीडीएफ मैं शेयर कर दूंगा, आप हमें इन सभी जगह पे फॉलो जरूर कर लीजिएगा। कोई भी अपडेट के लिए पूछताछ कर सकते हैं आप यहाँ पे। चलिए दोस्तों, तो आज के लिए इस अपडेट में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।